Hello friends, welcome to my channel Self Made Tutorial. आज मैं लेकर आई हूँ PG second semester history subject के पेपर वन। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पेपर वन में दो ग्रुप पढ़ने हैं, group A and group B. Group A में पढ़नी है Historiography. Historiography से हम लोग अभी पढ़ रहे थे सेलेक्टेड हिस्टोरियंस एंड उनके Historiography. तो इसके तहत आज मैं बात करने वाली हूँ national historiography, Indian national historiographer historians R.C.Majumdar. R.C.Majumdar जो है भारतीय राष्ट्रवादी इतिहास लेखन के प्रसिद्ध इतिहासकार हैं। इनके संबंध में आज इनके प्रारंभिक जीवन, उनके कैरियर और उन्होंने किस तरह के आधुनिक भारतीय राष्ट्रवादी इतिहास लेखन में अपना योगदान दिया, उसके बारे में हम लोग एक एक करके डिटेल्स में मैं चर्चा करूंगी, आप लोग को इसके बारे में बताऊंगी। तो सबसे पहले आप लोग तो जान गए कि R.C.Majumdar का इतिहासलेखन भारतीय राष्ट्रवादी इतिहास लेखन है। इसके अलावा भी उनकी एक विशेषता है कि उन्होंने अपना शोध कार्य और उन्होंने प्राचीन भारतीय इतिहास लेखन पर भी अपनी लेखनी चलाई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। R.C.Majumdar भारतीय इतिहास के प्रसिद्ध इतिहास के प्रसिद्ध इतिहासकार एवं एक प्रोफेसर थे। उन्होंने प्राचीन भारत के इतिहास पर बहुत का-, सारे कार्य किए। उन्होंने एक राष्ट्रवादी इतिहासकार के रूप में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर भी अपने विचारों को मजबूती से प्रस्तुत किया। ये बात सही है कि राष्ट्रवादी इतिहास लेखन में जो उन्होंने लिखा वो अन्य इतिहासकारों से बहुत कुछ भिन्न है। मैं इसका कारण भी बताऊंगी कि उनके इतिहास लेखन में अन्य इतिहासकारों की तुलना में भिन्नता क्यों पाई जाती है, विशेषकर राष्ट्रवादी इतिहास लेखन में। R.C.Majumdar के प्रारंभिक जीवन। R.C.Majumdar का जन्म 4 दिसंबर 1888 ईस्वी को बांग्लादेश के फरीदपुर जिला में हुआ था। R.C.Majumdar का पूरा नाम मैं आपको बता दूं, रमेशचन्द्र मजुमदार। उन्हें लोग वे इतिहास में R.C.Majumdar के नाम से भी फेमस हैं। उनके पिता का नाम हलधर मजुमदार और माता का नाम विदु-, विदुमुखी मजुमदार था। उनकी पत्नी का नाम प्रियमबला था। उनका बचपन निर्धनता में व्यतीत हुआ, लेकिन बचपन से वो बहुत ही मेधावी थे। इतिहास लेखन में या किसी प्रकार की रचना में उन्हें अत्यधिक रुचि थी। 1907 ईस्वी में एफ ए की परीक्षा फर्स्ट क्लास से रिपन कॉलेज से उन्होंने पास किया। उसके बाद उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय से 1909 ईस्वी में स्नातक एवं 1911 ईस्वी में स्नातकोत्तर की पढ़ाई पूरी की।
1913 में कलकत्ता विश्वविद्यालय से शोध कार्य के लिए प्रेमचंद रायचंद्र छात्रवृत्ति प्राप्त की। इन्होंने कोई स्कॉलरशिप का एग्जाम दिया और उसमें वो पास हो गए और ये छात्रवृत्ति उन्हें मिली। अब जानते हैं उनके प्रारंभिक जीवन में उन्होंने शिक्षा प्राप्त करने के बाद किस तरह की कैरियर अपनाई, उन्होंने किस तरह से राजनीति में प्रवेश किया। तो उनके प्रारंभिक कर कैरियर के बारे में कह सकते हैं कि उन्होंने अपने शिक्षण कैरियर एक शिक्षक के रूप में स्टार्ट किया। वो भी कहाँ से? ढाका गवर्नमेंट ट्रेनिंग कॉलेज से स्टार्ट किया। 1921 ईस्वी में वे ढाका विश्वविद्यालय में प्रोफेसर नियुक्त हुए। इसके पहले वो ढाका विश्वविद्यालय में प्रोफेसर नियुक्त होने से पहले कलकत्ता विश्वविद्यालय में एक शिक्षक के रूप में कार्य करते थे। 1921 से 1936 ईस्वी तक तो वो अपने प्रोफेसर के पद पर कार्य किया। 1936 से 1942 ईस्वी तक वे विश्वविद्यालय के उपकुलपति रहे। वे 1950 से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के इंडोलॉजी कॉलेज के प्रिंसिपल थे। भारतीय राष्ट्रीय इतिहास सम्मेलन के अध्यक्ष भी चुने गए। वे अंतर्राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष भी बनाए गए। यह आयोग यूनेस्को द्वारा मानव जाति के इतिहास लेखन के लिए बनाया गया था। इस तरह से समाज के विभिन्न पदों पे अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का परिचय देते हुए उन्होंने अपना शोध कार्य स्टार्ट किया। वो आगे बढ़े और इस तरह से उनका शोध विषय जो था प्राचीन भारतीय इतिहास पे आधारित था। 1955 में वे नागपुर विश्वविद्यालय के इंडोलॉजी कॉलेज के संस्थापक प्रिंसिपल बने। उन्नीस सौ अंठावन से उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में उन्होंने शिकागो और पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालयों में भारतीय इतिहास पढ़ाया। 1966 टू 68 में वे ए एशियाटिक सोसाइटी एवं बंगीय साहित्य परिषद, यानी कि बंगाल के साहित्य परिषद को बंगीय साहित्य परिषद कहते हैं, बंगीय साहित्य परिषद के अध्यक्ष भी चुने गए। कुछ समय तक उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ में वे कलकत्ता के शेरिफ भी बने। शेरिफ जो होता है एक प्रकार के से अंग्रेजों द्वारा दिया गया एक पद था।
अंग्रेजों के टाइम में ये पद क्रिएट किया गया था। अब हम उनके जीवन परिचय यानी उन्होंने प्रारंभिक जीवन क्या था, उन्होंने किस तरह अपने कैरियर को आगे बढ़ाया और किस तरह से इतिहास राजनीति में उनका प्रवेश हुआ इतिहास लेखन में, ये तो मैं चर्चा कर चुकी हूँ। अब हम ये पढ़ना चाह रहे हैं कि राष्ट्रवादी इतिहास लेखन में उनका योगदान क्या है। तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास लेखन में R.C.Majumdar का प्रमुख स्थान है, ये तो सर्वविदित है। उन्होंने अपने ढंग से राष्ट्रवादी इतिहास का प्रमाणिक विवरण प्रस्तुत किया है। यानी कि राष्ट्रवादी इतिहासकार में तो बहुत सारे हुए आधुनिक राष्ट्रवादी इतिहासकार, लेकिन इनके विवरण जो हैं थोड़ा अलग तरीके से इन्होंने इतिहास को वर्णित किया है। सर्वप्रथम देश आज़ादी के बाद भारत सरकार ने उन्नीस सौ बावन में भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का इतिहास लेखन का दायित्व डॉक्टर मजमूदार को सौंपा। यानी कि भारत सरकार ने यह कोशिश की कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन यानी भारत को स्वतंत्रता प्राप्त करने में जो कठिनाई हुई या उनके जो इतिहास हुआ उनके लेखन लेखन का लेखन के लिए एक सरकारी लेखक नियुक्त किए गए, वो थे फर्स्ट थे R.C.Majumdar. लेकिन इस लेखन योजना का और इस तरह से उन्हें लेखन योजना का निदेशक बनाया गया, डायरेक्टर। लेकिन कतिपय कारणों से सरकार ने उनके द्वारा लिखित इतिहास के प्रथम भाग को स्वीकार नहीं किया। सरकार ने इतिहास को स्वीकार नहीं किया। इसके कारण मैं बताऊंगी, निष्कर्ष निकालूंगी क्यों सरकार ने स्वीकार नहीं किया। तो अभी तो मैं यहाँ पढ़ रही हूँ R.C.Majumdar के पूरे इतिहास लेखन पर एक संक्षिप्त हम लोग नजर डाल रहे हैं। उनके इतिहास को स्वीकार न करने के कारणों पर मजूमदार ने खुद अपना एक मत दिया है। उनके अनुसार वो कहते हैं कि बंगाल का स्वरूप बड़ा दिखाई पड़ने के कारण उन्हें निदेशक पद से हटा दिया गया। मजमूदार का कथन है कि वो बंगाल के रहने वाले थे और उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन में बंगाल के स्वरूप को बड़ा दिखाया था, यानी कि उसके राष्ट्रीय आंदोलन ने बंगाल के महत्व को महत्वपूर्ण सिद्ध किया था। इस कारण से उन्हें निदेशक पद से हटा दिया गया और 1955 में इस पद पर Dr. Tarachandra की नियुक्ति की गई। कालांतर में डॉक्टर मजमूदार ने अपने द्वारा लिखित पुस्तक को स्वयं प्रकाशित किया। अब ऐसा नहीं कि सरकार ने उन्हें इस पद से हटा दिया तो उन्होंने लेखन कला छोड़ दी, वे उन्होंने अपनी पुस्तक लिखी और उस लेख पुस्तक को लिखकर उन्होंने खुद इसे प्रकाशित करवाया। जबकि 1955 में सरकार ने ताराचंद को नियुक्त किया था भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का इतिहास लिखने के लिए और उनकी पुस्तक को सरकार ने प्रकाशित करवाया। इस तरह से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर लिखे गए पुस्तकों में ताराचंद्र द्वारा और मजमूदार साहब द्वारा लिखे गए पुस्तकों में काफी भिन्नता देखने को मिलती है, लेकिन R.C.Majumdar ने अपने विचार के अनुरूप स्वतंत्र आंदोलन की राजनीतिक व्याख्या की है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि उनके विचारों में या उनके पुस्तकों में विभिन्नता देखने को मिली, अलग-अलग मत देखने को मिले, लेकिन बहुत गहराई से सूक्ष्म रूप से अगर उनकी पुस्तकों का हम अध्ययन करते हैं तो उनके ये पुस्तकों में कुछ समानताएं स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ती हैं। जैसे दोनों इतिहासकारों, इतिहासकार ऐसे मानते हैं कि भारतीय राष्ट्रवाद ब्रिटिश औपनिवेशिक नीति की उपज है। वे ये भी स्वीकार करते हैं कि भारत में राष्ट्रवाद की भावना का उदय अंग्रेजों के काल में ही हुआ था। राष्ट्रवादी इतिहास लेखन में अठारह सौ सत्तावन की घटना के संबंध में इतिहासकारों में अलग-अलग मत है। जैसे ताराचंद ने इस घटना को राष्ट्रीय विप्लव का नाम दिया, तो वहीं मजमूदार ने इससे अलग अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के इतिहास के संबंध में अपने विचार देते हुए कहा है कि भारत में ब्रिटिश साम्राज्य को प्रथम चुनौती के रूप में वर्णित किया गया है। प्रथम लेखक के अनुसार इनका मुख्य उद्देश्य पुरातन में खोई हुई प्रतिष्ठा को फिर से स्थापित करना था, परंतु वहीं R.C.Majumdar है, उन्होंने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के क्रांति को न तो प्रथम, न राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता युद्ध माना है। इसके आगे बढ़ते हैं तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना को मजमूदार साहब ने अपने इतिहास लेखन में कोई विशेष महत्व नहीं दिया है और ना ही उनका कोई विशेष वर्णन किया है और इसके संक्षेप में ही इसका वर्णन किया है। अब मैं थोड़ा आगे बढ़ती हूँ देश आज़ादी के संबंध में। सांप्रदायिकता के संदर्भ में मजमूदार साहब हिंदू और मुसलमान के दो विरोधी जातियों के रूप में वर्णित करते हैं। उनके अनुसार मुसलमानों ने अपनी विशिष्टता को बनाए रखने के लिए अपने आप को भारतीय राजनीति की मुख्य धारा से संयुक्त नहीं किया, यानी कि मुसलमान चाहते थे कि वो हमेशा से अलग थलग रहे, इसीलिए उन्होंने भारतीय राजनीति की मुख्य धारा से अपने को नहीं जोड़ पाए और अपने स्वतंत्र व्यक्तित्व के माध्यम से राष्ट्रवाद की जड़ पर प्रहार किया। इसीलिए डॉक्टर मजमूदार इन घटनाओं की व्याख्या करते हैं और उन लास्ट में वे हम ये कह सकते हैं जब भारत का विभाजन हुआ तो डॉक्टर मजमूदार का ये मत है कि भारत का विभाजन यानी पाकिस्तान का जन्म इतिहास संगत है और ये इतिहास के परिस्थितियों के अनुसार यह जायज है।
अब डॉक्टर मजमूदार ने अपनी पुस्तक में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के क्रांतिकारी हुए, उन्होंने कुछ क्रांतिकारियों पर अपना अलग विचार दिया। अन्य इतिहासकारों से इनका विचार कुछ अलग दिखता है। इनमें हम कुछ अभी चर्चा करेंगे, जिसमें सुभाष चंद्र बोस, गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू की चर्चा हम कर रहे हैं। डॉक्टर मजमूदार की मान्यता है कि गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस और मोहम्मद जिन्ना जैसे नेताओं ने स्वतंत्र संग्राम एवं भारत की राजनीति को विशेष रूप से प्रभावित किया था, परंतु उन्होंने अपनी पुस्तक में कई स्थानों पर गांधी जी की आलोचना भी की है। वह गांधी जी को भारतीय राष्ट्रवाद का जनक नहीं मानते, अपितु उन्हें राजनीतिक दृष्टि से एक दुर्बल व्यक्ति लिखते हैं। तत्कालीन राजनीति पर प्रभाव की दृष्टि से वे जवाहरलाल नेहरू के संदर्भ संबंध में मुख्य हैं। उनके अनुसार भारतीय राष्ट्रवाद के जनक की उपाधि सरलता से सुरेंद्रनाथ बनर्जी को दी जा सकती है। यानी वह चाहते हैं भारतीय राष्ट्रवाद के जनक गांधी जी को न कह के सुरेंद्रनाथ बनर्जी को कहा जाए तो ज्यादा जायज रहेगा। डॉक्टर मजमूदार ने गांधी जी को देश की एकता की स्थापना में असफल बताया है। इसका कारण मुख्य रूप से यह है कि गांधी जी द्वारा चलाए गए आंदोलन समय से पहले ही अपनी महत्ता को खोने लगे और उनका अहिंसा का सिद्धांत भी अधिक समय तक लोकप्रियता अर्जित नहीं कर सका। अतः उनके सहयोगियों ने ही उनके आदर्शों को मानने से इनकार कर दिया। गांधी जी की गतिविधियों के कारण अंग्रेज भारत के प्रबल शत्रु बन गए। उनके कारण ही कांग्रेस का स्वरूप उत्तरोत्तर साम्राज्यवादी बनता गया, जिसके फलस्वरूप मुस्लिम लीग की सौदेबाजी की शक्ति में वृद्धि होने लगी। गांधी जी ने तर्क के स्थान पर भावना को महत्व प्रदान किया, परंतु देश के प्रति उनका सबसे बड़ा उपकार सांप्रदायिक समस्या को हल करना है। इस तरह से यदि मैं अपना विचार दूं तो मजमूदार साहब का मिला जुला विचार काफी हद तक सही भी प्रतीत होता है। इस तरह अपने इतिहास लेखन को आगे बढ़ाते हुए मजमूदार साहब ने भारत में स्वाधीनता की स्थापना का श्रेय तत्कालीन परिस्थितियों और भारतीय सेना के असंतोष को दिया है। परंतु ये तो जानते ही हैं हम कि राष्ट्र राष्ट्रवादी इतिहास लेखन में मजमूदार साहब का विचार अन्य इतिहासकारों से अलग है। तो जस्ट इसके विपरीत ताराचंद ने अपने इतिहास में गांधी जी के राजनीतिक प्रवेश को सबसे महत्वपूर्ण बताया है। अतः हम अपना निष्कर्ष निकालेंगे। अब हम इस अध्ययन से यानी राष्ट्रीय इतिहास लेखन में R.C.Majumdar साहब का इन योगदानों को देखते हुए हम कह सकते हैं कि जहां मजमूदार साहब ने केवल मुख्य राजनीतिक बिंदुओं की ओर ध्यान दिया और सामाजिक एवं आर्थिक संकटों को नकार दिया।
इस तरह से यह भी बात की जानकारी होती है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रति मजमूदार साहब का दृष्टिकोण जो था पूरी तरह उग्रवादी था, क्योंकि उन्होंने अपने लेखन में बंगाल को सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदान किया, महत्व प्रदान किया और यहाँ की परिस्थितियों को भारतीय राष्ट्रवाद के उदय और विकास में पूर्णतः सहायक एवं उत्तरदायी बताया। अब आपको पता चल गया होगा कि मजमूदार साहब ने इतिहास लेखन में अन्य इतिहासकारों की तुलना में अलग विचार क्यों दिए। जैसे हम लोग जानते हैं कि बंगाल भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में आंदोलन का मुख्य केंद्र था और इसीलिए मजमूदार साहब बंगाल के रहने वाले थे, तो थोड़े से वो पक्षपाती तो हुए ही और उन्होंने सारा श्रेय बंगाल के क्रांतिकारियों, वहाँ की घटनाओं को ही देने का काफी हद तक वो प्रयास किए, इसीलिए अपने आप को उन चीजों से अलग नहीं कर पाए। इसीलिए उनका इतिहास लेखन में अन्य इतिहासकारों की तुलना में थोड़ी अलग प्रतीत हुई। लेकिन जो भी हो, R.C.Majumdar एक प्रसिद्ध इतिहासकार है, इस बात को हम लोग भुला नहीं सकते हैं। अब कमेंट सेक्शन के माध्यम से बताइए कि ये आपको कैसा लगा। मैं आगे भी आपके लिए ऐसे वीडियो अपलोड करते रहूँगी। आप मेरे चैनल को देखिए, अगर ये आपके लिए यूजफुल हो या आपको पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और वो बच्चे जिनके पास ये मेरा लिंक नहीं पहुंच पा रहा है या वो इसके बारे में नहीं जानते हैं, उनको बताइए, कारण कि वे ज़रूरतमंद लोगों को इसके महत्व के बारे में पता चले और वे लोग इसे देखें। Thank you.